गुड मॉर्निंग एवरीवन। इस वीडियो में हम सीखेंगे कि pdf को हम कैसे स्प्लिट करेंगे। स्प्लिट का मतलब मैं आपको लोगों को बता देता हूँ, कुछ लोग नहीं जानते होंगे। जैसे कि हमारे पास एक pdf file है, आप लोग देख पा रहे होंगे कि pdf file, इस फाइल में आप देखेंगे तो थर्टी पेजेस हैं, वन ऑफ थर्टी। हम पहले पेज पर इस समय हैं, तो अब जैसे हम स्क्रॉल डाउन करेंगे तो ये हमें इसके पेजेस नज़र आ रहे हैं। देखो अब ये पेज आप देखो फोर नंबर पर हमें है। मैं नीचे स्क्रॉल डाउन कर रहा हूँ, या तब स्क्रॉल यहाँ से भी कर सकते हैं या माउस से भी कर सकते हैं। तो हम ऐसे देख पा रहे हैं इसमें थर्टी पेजेस हैं। कई बार होता है हमें किसी पर्टिकुलर पेज की ज़रूरत होती है जिसमें थर्टी पेजेस हैं, तो हम इसको स्प्लिट करना चाहते हैं अलग अलग pdf में, तो वो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो उसके लिए हम गूगल पे चलते हैं, यहाँ pdf स्प्लिट या फिर ilovepdf को हम सर्च करते हैं। ये वही टूल है जो हमने लास्ट यूज़ किया था pdf को कंप्रेस करने के लिए। ilovepdf पर हम क्लिक करते हैं, ये हमारा टूल ओपन हो रहा है। यहाँ पे एक ऑप्शन देख पा रहे होंगे आप split pdf, या ऊपर भी आप देख पा रहे होंगे split pdf. तो split pdf पे हम क्लिक करते हैं। यहाँ पर ये फाइल सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ रहा है। फिर से उसी तरीके से हमें यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। जिन्होंने पिछले वीडियो नहीं देखी थी आप वो वीडियो देख सकते हैं, उसमें हमने जाना था कि pdf को कैसे कंप्रेस करते हैं। अपनी फाइल को कंप्रेस, pdf file को हमें यहाँ स्प्लिट करने के लिए हमें यहाँ पे एंटर करना है। तो हम उसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देते हैं। मैंने ऑलरेडी ओपन करके रखी है। <coughs> एक्सक्यूज मी, यहाँ पर ये फाइल शो हो रही है, दिखा रहा है वन से थर्टी है। तो ये ऑप्शंस पूछ रहा है split by range, extract pages. ये अलग-अलग पेजेस में अगर आप चाह रहे हैं तो ये अलग-अलग पेजेस में उसको कर देगा। एवरी सेलेक्टेड पेज, मैं थोड़ा इसको आपको बड़ा करके दिखाता हूँ। यहाँ पे देखो मेंशन है, every selected page of PDF will be converted in the separate PDF. तो थर्टी पेजेस है तो थर्टी pdf ये बना देगा। और इस पे हम क्लिक करेंगे तो हम रेंज डिसाइड करेंगे कि कहाँ से कहाँ तक। सपोज हमने डिसाइड किया कि वन से लेकर के टेन तक रेंज तक के आप स्प्लिट कर दें इसको, तो ऐसे हम कर सकते हैं इसको ऐड। और हमें रेंज ऐड करनी है तो हम ग्यारह से तीस है तो हम ग्यारह से इसको पच्चीस कर देते हैं या बीस कर देते हैं, चलो ठीक है ना, बस इतना ही हमें करना है। या फिर हमें और भी करना है तो हम यहाँ और भी रेंज ऐड कर सकते हैं। तो इट्स अप टू यू, आपको किस तरह की रिक्वायरमेंट है। हम यहाँ पे split pdf पे क्लिक करते हैं।
डाउनलोड split pdf, ये pdf स्प्लिट हो गई है और अपने आप ही ऑटोमेटिक डाउनलोड हो गया, जैसे पिछले लास्ट ऑप्शन में हुआ था। यहाँ से हम जाएंगे शो इन फोल्डर, ये इसने एक जिप फोल्डर बनाया है इसका, ये जिप फोल्डर बनाया है इसने इसका। जिप फोल्डर के अंदर यहाँ पर दो फाइलें ये शो हो रही हैं। हम दोनों फाइलों को कॉपी कर लेते हैं ताकि हम आपको टेस्टिंग वाले फोल्डर में ले आ सकें और चेक करा सकें। यहाँ पे इनको पेस्ट कर दिया हमने। ये 1 से 10 और ये 11 से 20, इसको ओपन करके देखते हैं। आप देखिए यहाँ पे मेंशन है 1 से 10, सिर्फ 10 पेजेस इस फाइल के अंदर हैं। ऐसे ही दूसरे वाला हम टेस्ट करते हैं, इसमें 11 से 20 पेज हैं। तो ये हमने जाना कि हम कैसे किसी pdf को स्प्लिट कर सकते हैं विदाउट एनी कॉस्ट और ख़ुद से ही कर सकते हैं। बेसिकली ये टूल बहुत ही सिंपल है, ज़्यादातर ऑप्शंस मेंशन ही है, आप अपने आप इसमें जाकर चेक कर सकते हैं। Thank you for watching this video. Have a great day.